आंवले का लच्छेदार मुरब्बा स्वादिष्ट होने के साथ साथ हेल्थी भी होता है, साथ ही आप इसे स्टोर कर कर लंबे समय तक रख भी सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Awle ka murabba. तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा किलो आंवला लिया है। आंवले को मैंने अच्छे से धो के और एक बार पोंछ लिया है। तो अब हम इसे ग्रेट करेंगे। तो एक ग्रेटर लिया है, इसमें इस तरह से बड़े होल हैं, इसी से मैं इसे ग्रेट करूँगी। आप चाहें तो इसे छोटे होल से भी ग्रेट कर सकते हैं, लेकिन जब मुरब्बा बनता है और थोड़े उसमें लच्छे दिखते हैं तो बहुत ही अच्छा मुरब्बा लगता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से कद्दूकस कर लिया है, इसे बड़े बड़े लच्छे इसके बना लिए हैं। तो अब हम यहाँ पर मुरब्बा बनाना शुरू करते हैं। तो गैस चालू करके गैस पे मैंने पैन रखा है। इस पैन में हम डालेंगे चीनी। चीनी मैंने यहाँ पर 400 ग्राम यूज़ की है, लेकिन पूरी चीनी एक साथ अभी नहीं डालेंगे। पहले हम यहाँ पर थोड़ी सी चीनी डालेंगे, यानी चीनी की हम यहाँ पर एक पतली सी लेयर लगा देंगे और इसके ऊपर हम डालेंगे ये कद्दूकस किया हुआ आंवला। तो आंवला भी हम पूरा एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा सा आंवला अभी मैंने यहाँ पर डाला है और इसके ऊपर हम फिर से चीनी डालेंगे। तो ऐसा हम यहाँ पर तीन से चार बार करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर इंस्टेंट Awle ka murabba बना रहे हैं। आमतौर पर जब हम आंवले का मुरब्बा बनाते हैं तो चीनी और आंवले को हमें चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ना होता है, ताकि चीनी जो है अच्छे से पिघल जाए आंवले के जूस में। लेकिन इस तरह से भी हम करेंगे तो चीनी बहुत ही आसानी से पिघल जाएगी। तो मैंने इसे कवर कर दिया है, गैस का फ्लेम मैंने मीडियम किया है। कुछ देर के बाद हम देखेंगे तो यहाँ पर चीनी जो है हल्की सी पिघलने लगी है। तो अब हम इस तरह से इसे चला लेंगे। तो ऐसा मैंने इसलिए किया है ताकि जो आंवले का जूस है चीनी में निकल के आ जाए और हमारे यहाँ पर चाशनी बन बनना शुरू हो जाए, क्योंकि हम यहाँ पर चाशनी बनाने के लिए पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। तो इसे मैं यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और मिक्स करने के बाद में इसे फिर से कवर कर दूँगी। तो गैस का फ्लेम लो या मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पे हम इसे कवर नहीं करना है, क्योंकि जो चीनी है वो कैरमलाइज होने लगेगी। तो इसलिए आप यहाँ पर हाई फ्लेम नहीं रखें, लो या मीडियम फ्लेम ही रखें। तो मैं इसे कवर कर देती हूँ और कुछ देर बाद हम इसे फिर से चेक करेंगे यहाँ पर चाशनी बनना शुरू हुई है या नहीं। तो कुछ देर हो चुकी है, हम चेक कर लेते हैं। अब आप देखेंगे चीनी ने यहाँ पर अच्छे से पानी छोड़ दिया है। ये देखिए इस तरह से इसके साइड में आपको पानी दिख रहा होगा। तो अब हम इसे कवर नहीं करेंगे, अब हम इसे खुला ही पकने देंगे। गैस का फ्लेम मैं हाई कर देती हूँ ताकि जो चीनी है फटाफट से पिघल जाए। तो जब इस तरह से हम Awle ka murabba बनाते हैं तो बनने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, पंद्रह से बीस मिनट में ही बनकर तैयार हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं चीनी यहाँ पर पूरी तरह से पिघल चुकी है और चाशनी बनना शुरू हो चुकी है। तो अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं और यहाँ पर अच्छे से चाशनी ले लेंगे। यानी चाशनी हमें यहाँ पर इस तरह से चाहिए कि एकदम गाढ़ी सी होना चाहिए। आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से हमें इसे रखना है।
तो अब आप देखेंगे ये थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है, लेकिन पूरी तरह से अभी नहीं बना है। तो इस समय मैं यहाँ पर डालूंगी गुड़। मैंने यहाँ पर 400 ग्राम चीनी डाली थी, उसके अंदर मैं डाल देती हूँ 100 ग्राम गुड़। गुड़ को हमें यहाँ पर चाकू से अच्छे से क्रश करके यूज़ करना है ताकि इसमें कोई भी बड़े पीसेस नहीं रहे। और अब हम इसे इसे भी मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो पूरा जो मुरब्बा है गुड़ से भी बना सकते हैं या फिर पूरा मुरब्बा चीनी से भी बना सकते हैं। तो गुड़ डालने से ये होगा कि इसमें थोड़ा सा कलर भी अच्छा आएगा और साथ ही गुड़ का स्वाद भी अच्छा लगेगा इसमें। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और जो थोड़े से बड़े पीसेस हैं इसे इस तरह से हम निकाल देते हैं ताकि आसानी से गुड़ यहाँ पर मेल्ट हो जाए। तो बहुत ही स्वादिष्ट मुरब्बा बनता है ये, आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो आंवला तो वैसे ही हमारे सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होता है, आँखों के लिए, बालों के लिए, त्वचा के लिए। किसी न किसी रूप में हमें आंवले का सेवन करते रहना चाहिए। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो चुका है और इसमें एक अच्छे से कलर के लिए मैंने यहाँ पर एक पिंच केसरी येलो फूड कलर का भी यूज़ किया है। तो आपके ऊपर है, आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर केसर के धागे भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसे कुछ देर के लिए और पका लेंगे। गैस का फ्लेम मैं हाई कर देती हूँ क्योंकि जो आंवला है ये अच्छे से पक चुका है। पहले हमने इसे मीडियम फ्लेम पे पकाया था, तो गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया है। तो अब इसमें एक अच्छे से फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर डाल देती हूँ आधा चम्मच के करीब इलायची पाउडर। इससे बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी हमारे मुरब्बे में और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं ये थोड़ा और गाढ़ा हो चुका है, लेकिन कुछ देर हम इसे और पका लेंगे। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी सी चाशनी हो चुकी है, लेकिन एक से दो मिनट के लिए हम इसे और चला लेंगे ताकि थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाए। तो हमें इस मुरब्बे में चाशनी की कंसिस्टेंसी इस तरह से चाहिए कि जिस तरह से शहद होता है, यानी एकदम गाढ़ी गाढ़ी चाशनी हमें यहाँ पर चाहिए इसकी। ये देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं कितनी गाढ़ी सी चाशनी हो चुकी है इसकी, क्योंकि हम इसे पूरे साल स्टोर कर कर रखेंगे। अगर चाशनी में पानी ज़्यादा होगा तो हो सकता है ये मुरब्बा ख़राब हो जाए, तो इसलिए आप यहाँ पर इसे अच्छे से गाढ़ा कर लीजिए। अभी मुरब्बा बनकर बिल्कुल तैयार है। तो मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा काला नमक एक अच्छे से स्वाद के लिए। अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन काला नमक डालेंगे तो मीठे के साथ थोड़ा सा नमकीन फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। पूरी तरह से ठंडा होने के बाद आप इसे किसी कांच की बर्नी में स्टोर करके रखिए, पूरे साल ख़राब नहीं होगा। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।